नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। यूपी की हवा में दम घुटता है। दिल्ली एनसीआर की मंद पड़ी हवाएं एक बार फिर से जहरीली होती हुई नजर आ रही हैं। 24 घंटे में दिल्ली का वायु गुणवत्ता सूचकांक यानी कि एक्यूआई 400 को पार कर गया। वहीं यूपी में भी प्रदूषण का स्तर बेहद खराब श्रेणी में आ चुका था। इसी बीच यूपी में मौसम में भी बदलाव होते दिखाई दे रहे हैं। जहां हल्के कोहरे ने अपनी दस्तक दे दी है, तो वहीं इसी कोहरे के बीच प्रदूषण ने भी लोगों का जीना मुहाल कर दिया है। यूपी के कई जिलों में बढ़ते प्रदूषण से लोगों का सांस लेना मुश्किल होता जा रहा है। तो आइए जानते हैं यूपी के बड़े शहरों में कैसा है प्रदूषण का हाल। लखनऊ एक्यूआई 325, लखनऊ के लिए इस समय सबसे चिंता की बात वायु प्रदूषण है। वायु गुणवत्ता सूचकांक 325 दर्ज किया गया है, जो बहुत खराब श्रेणी में आता है। दूसरा आप वाराणसी देखेंगे, वाराणसी में एक्यूआई 331 है। वाराणसी में भी कुछ हद तक लखनऊ की तरह ही प्रदूषण है। यहाँ का वायु गुणवत्ता सूचकांक यानी कि एक्यूआई बहुत खराब स्तर पर 331 है। अगला आप प्रयागराज देख रहे हैं, प्रयागराज में एक्यूआई 306 है। प्रयागराज में यहाँ का वायु गुणवत्ता सूचकांक बहुत खराब स्तर पर है, जो कि 306 रिकॉर्ड किया गया। इसके बाद आप कानपुर देखेंगे चौथे नंबर पर, कानपुर में एक्यूआई 330 है। कानपुर की वायु गुणवत्ता सूचकांक भी बहुत खराब है और एक्यूआई 330 है। वहीं पांचवें नंबर पर आप गोरखपुर को देख सकते हैं, गोरखपुर में एक्यूआई दो सौ चौरानवे है। गोरखपुर का एक्यूआई खराब स्तर पर दो सौ चौरानवे दर्ज किया गया है। इसके अलावा अयोध्या में भी प्रदूषण का जो स्तर है वो बढ़ रहा है, एक्यूआई 308 है। अयोध्या का एक्यूआई बहुत खराब श्रेणी में दिखाई देता है, जो कि 308 दर्ज किया गया। मेरठ की अगर हम बात करें, मेरठ में आज का जो एक्यूआई है वो 331 दर्ज किया गया है, यानी कि ये भी बहुत ही खराब श्रेणी में आता है। आगरा, आगरा की अगर बात करें तो कुछ दिनों पहले आगरा की जो हवा थी वो सबसे ज्यादा जहरीली थी, लेकिन आगरा में राहत की बात है कि यहाँ का जो एक्यूआई है वो थोड़ा कम हुआ है। आगरा की बात की जाए तो अब आगरा के एक्यूआई में सुधार हुआ और आज यहाँ का एक्यूआई जो है 178 दर्ज किया गया है। बता दें कि कुछ दिन पहले सबसे ज्यादा खराब हवा आगरा की ही बताई जा रही थी, लेकिन अब यहाँ के एक्यूआई में काफी हद तक सुधार हुआ है। लेकिन ये मान लेना कि पूरी तरह से प्रदूषण खत्म हो गया है, ये कहीं से भी सही नहीं है, क्योंकि हल्की जो धुंध की चादर है वो सुबह-सुबह लोगों को दिखाई दे रही है, लेकिन वो क्या वाकई कोहरा है या प्रदूषण है, इसमें अंतर कर पाना आम लोगों के लिए बेहद मुश्किल हो रहा है। डॉक्टर्स लगातार सलाह दे रहे हैं लोगों को कि ज्यादा से ज्यादा घर पर रहें, बेवजह घरों से बाहर ना निकले, अगर जरूरी काम है तो ही घरों से बाहर निकले। बच्चों का, बुजुर्गों का सबसे ज्यादा ध्यान रखें, क्योंकि सर्दी आ रही है और जब जब सर्दियां आती हैं तो कई तरह की बीमारियां भी आती हैं, तो ऐसे में लोगों को सावधान रहने की जरूरत है।
तो यूपी की हवा में दम घुटता है, ये मैं नहीं कह रही, ये एक्यूआई इंडेक्स कह रहा है, क्योंकि एक्यूआई जो है वो लगातार बढ़ रहा है। जहरीली हवा ने चिंता बढ़ा दी है, आम लोग परेशान हैं क्योंकि इससे कई तरह की गंभीर बीमारियां हो रही हैं। डॉक्टर्स लगातार लोगों को चेता रहे हैं। इसके अलावा आसमान में धुंध है या ठंड है या प्रदूषण है, इन तीनों में अंतर कर पाना बेहद मुश्किल आम जनता के लिए हो रहा है। इसके अलावा अगर प्रदूषण की मार की बात की जाए तो जनता इसमें पूरी तरह से लाचार नजर आती है। जनता क्या करे, आगे किस तरह से इस दम घोटू हवा में सांस ले, बेहद मुश्किल है। तो यूपी में प्रदूषण का साया जो है वो मंडराया हुआ है और ये कम होने का नाम नहीं ले रहा। इसके अलावा अगर देखा जाए तो ये प्रदूषण लगातार बढ़ रहा है। प्रदूषण का सॉल्यूशन कब निकलेगा, ये सबसे बड़ा सवाल है। पिछले दिनों सुप्रीम कोर्ट लगातार इस पूरे मामले में सुनवाई करता रहा और राज्य सरकारों को फटकार भी लगाई है, लेकिन उसके बावजूद भी राज्यों का हाल नहीं सुधर रहा है। बेहाल शहरों में सुधार की उम्मीद कब है? उम्मीद है, लेकिन सुधार होगा कब, ये सबसे बड़ा सवाल है। प्रदूषण का वार शहरों में एयर इमरजेंसी, एयर इमरजेंसी इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हवा बेहद जहरीली है। एयर इमरजेंसी है क्यों?